अस्सलामुअलैकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों, अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएं और नेक तमन्नाएं आप सब सुनने वालों के साथ हैं। आज मैं यहाँ no bake oat tray bake bite बना रही हूँ। कितना लंबा नाम है इसका, इसको ना oat bite भी कह सकते हैं। यहाँ मेरे पास ना तीन कप मैंने रोल ओट ली है और ये ऑर्गेनिक है। इसको यहाँ पर फ्राइंग पैन में हल्की आंच पर मैंने पंद्रह मिनट ड्राई रोस्ट किया है। इसको ओवन में भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से करना ज़्यादा सही है। पंद्रह मिनट इसको ड्राई रोस्ट करने के बाद एक अलग से बर्तन में निकाल लिया है। अब उसी फ्राइंग पैन में थोड़ा सा मैंने कोकोनट ऑयल लिया है, अबाउट एक टेबल स्पून होगा, और आमंड, पिकान, वॉलनट, रेज रेजन और ये थोड़े से मिक्स सीड हैं और साथ में एप्रीकोट भी मैंने डाल दी थी। इन तमाम चीज़ों को जो कोकोनट ऑयल है उसमें अच्छे से हमने रोस्ट करना है। जो सीड हैं जैसे पम्पकिन सीड है, मेलन सीड है, ये मेक श्योर कि इसमें से हमक ना आती हो। अक्सर इन चीज़ों में से हमक आती है तो वो सारी ही आपकी मेहनत को ख़राब कर सकता है। तो ये चीज़ यूज़ देख कर यूज़ करनी है कि उसमें हमक ना आए। लिडल से ये बहुत अच्छे मिल जाते हैं। आधा कप मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल लिया है, थ्री फोर कप तक भी ले सकते हैं, और आधा कप ही इसमें मैंने golden syrup डाला है। आप हनी भी डाल सकते हैं, थ्री फोर कप से एक कप तक भी, या golden syrup या हनी इसमें डाल सकते हैं। अभी जो ओट मैंने ड्राई रोस्ट की थी वो इसमें डाल दी, और जो नट्स और ड्राई फ्रूट मैंने कोकोनट ऑयल में रोस्ट किए थे वो इसमें डाल के अच्छे से इसको मिक्स करना है। दो स्पून ले लें। और मेरे पास ब्राउनी केक टिन है, इसमें मैं ये अच्छे से सेट कर लूँगी। इसको किसी भी बर्तन में जो कि ऐसे थोड़ी सी वाइट सी हो ट्रे, उसमें इसको सेट कर सकते हैं। बटर पेपर बिछा लिया है मैंने, और चूँकि ये गर्म है इसको अच्छे से प्रेस करके सेट कर लेना है चम्मच से अच्छे से। एज I said कि ये गर्म है, इसमें हमने कोकोनट ऑयल डाला है, हनी या golden syrup डाला है, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगी। सब्स्टिट्यूट क्या है कोकोनट ऑयल का, बटर भी डाल सकते हैं, घी या कुकिंग ऑयल नहीं डालना, और या golden syrup या हनी ही डालना है। मेपल सिरप हो वो भी डाल सकते हैं। पेपर काफ़ी ज़्यादा था तो मैंने कट कर दिया। अब इसको एक साइड पे रख देना है, थोड़ा सा ये अच्छे से ठंडा हो जाए।
अभी मैंने डार्क चॉकलेट ली है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम डार्क चॉकलेट है और इसमें एक टेबलस्पून भरकर इस तरह से मैंने coconut oil का डाला है और इसको अच्छे से मेल्ट करना है। जो मैंने oat bite तैयार की है उसके ऊपर अच्छे से इसको पोर कर देंगे। इसको मैंने डाल के रूम टेम्परेचर पर ओवरनाइट ही छोड़ दिया ताकि अच्छे से सेट हो, फिर ही हम इसको कट करेंगे। अभी नेक्स्ट मॉर्निंग इसको अच्छे से इस तरह से स्लाइस किए हैं, क्योंकि जो डार्क चॉकलेट थी उसमें coconut oil डाला तो वो अच्छे से सेट नहीं हुई। आप उसको वैसे भी मेल्ट कर सकते हैं, डार्क चॉकलेट को बटर डाल सकते हैं। तो ये कुछ एक ऑप्शन है। ये बहुत मज़े की बनती है, सुबह के नाश्ते के लिए बहुत ही अच्छी है और हेल्दी भी है। देखिए इसमें हमने coconut oil use किया है, हनी भी हेल्दी ही है और साथ इसमें ड्राई फ्रूट और नट्स ये सब हेल्दी ही हैं। तो सुबह के नाश्ते के लिए बहुत ही सही है। अच्छा, इस कारपेट से तो हम तंग आ चुके हुए हैं कसम से। आ, इस कारपेट ने हमारे दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए हुए हैं। बहुत खपाता है ये हमें, क्योंकि एक तो हमने बहुत लाइट कलर डलवा लिया है, कहीं कोई चीज़ गिर जाती है मैं फ़ौरन से वो टूथब्रश लेके, कोई एक्स्ट्रा होता है वेस्ट में ना जो, तो वो फेरी के साथ मैं उसको साफ़ कर रही होती हूँ। और जो फ्लोर है वो तो वैसे ही वाइनल जो है उसने तो सरदर्द शुरू की हुई है। मेरे ड्रेसिंग टेबल के ड्रा का हाल देखा, बड़ी कोशिश की है इस बेचारे को सेट करने की, लेकिन ये सेट नहीं होता है। आ, कुछ दुआ इसको सही नहीं रहने देती, कोई ना कोई चीज़ जो है इसी में ला के रख देती है। ईमान के साथ ये रूम शेयर करती है तो वो कमरा भी छोटा सा है, ईमान ने अपना सामान रखा होता है तो इसको इतनी चीज़ें रखने नहीं देती। अच्छा, ये आ, मेकअप ब्रश होल्डर है, ये दुआ ने टीमू से बास्केट में डाला and I think it was two pound seventy pence था। तो दुआ दोबारा टीमू टीमू पर बैठी तो उसने कहा मामा I think it is only seventy pence. तो ये सेवेंटी पेंस के थे, तो ये फिर दो उसने बास्केट में डाले, तो एक जो पहले मंगवाया वो था टू पाउंड सेवेंटी पेंस का और दोबारा जब ये मंगवाए तो ये सेवेंटी पेंस के थे। तो देखें बच्चों को ये चीज़ समझ है कि किस चीज़ की प्राइस कम है। पहले एक मंगवाया, उसमें मैंने अपना ये ब्रश वगैरह रखे और ईमान को जो मैंने बास्केट दी थी कुछ लोग पहले मैंने दिखाई थी, और वो ईमान ने कुछ दिन यूज़ की तो उसमें काफ़ी डस्ट वगैरह पड़ जाती थी, तो अभी उसने भी अपना मेकअप वगैरह इस तरह ये जो होल्डर है इसमें रख लिया है। ये भी दुआ ने मंगवाई हुई है अपनी चीज़ें, तो यहाँ पर रखती है।
Professional hair care keratin repair है, जो वेट या ड्राई बालों पर थोड़ा सा लगा दें और ब्रश कर लें, कंघी कर लें तो बालों को स्ट्रेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बाल जो हैं थोड़े उभरे उभरे से रहते हैं ना, तो वो बिल्कुल फ्लैट हो जाते हैं। तो ये मैं टी के मैक्स से लाई थी, मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। टी के मैक्स की चीज़ें बाकी स्टोर से डिफरेंट होती हैं, लेकिन वो होती बड़ी अच्छी हैं। जैसा कि ये बॉडी लोशन है, शिया बटर का है, बहुत लाइट वेट है, ड्राई स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। और I think it is one litre size, इसका वन लीटर है। ये परफ्यूम मैं ज़ारा से लाई थी, लॉन्ग लास्ट इसकी खुशबू है और काफ़ी अच्छा परफ्यूम है। आ, एक तो होता है ना, जैसे आ, कुछ परफ्यूम आप स्टोर ब्रांड के लेते हैं तो उनकी खुशबू इतनी अच्छी नहीं होती है, वो जैसे रच बसने वाली नहीं होती, लेकिन ये बहुत अच्छी है। नेक्स्ट के और ज़ारा के परफ्यूम जो हैं उनकी खुशबुएँ जो हैं वो बहुत ही अच्छी हैं। एसेंस वॉलेट की कमर्शियल यूट्यूब खोलें तो सबसे पहले देखने को मिलती है यहाँ यू के में I think. और आ, मैं उनके परफ्यूम ज़रूर मंगवाऊंगी, काफ़ी अच्छे रिव्यू हैं उनकी वेबसाइट पर और बेस्ट सेलर के भी बहुत अच्छे परफ्यूम हैं, तो मैं हो सकता है वहाँ से मंगवाऊँ। उनके पास भी डुप्लीकेट परफ्यूम है, हाई स्ट्रीट परफ्यूम के जो ब्रांड हैं उनके डुप्लीकेट हैं और वो अच्छी रिव्यू भी अच्छे हैं और खुशबू भी अच्छी है। मैंने ब्लॉसम से मंगवाए थे, वो भी अच्छी खुशबू थी, लेकिन ये है कि जो मुझे चाहिए था वो नहीं था, तो वो फिर मैंने वापस करवा दिया। मैंने आज बनाया है काबली पुलाव। अपस्टेयर सारी सफाई की और पुलाव फिर आके मैंने बनाया। शाम को मैंने बनाया, इसको नेक्स्ट डे खाना था, तो कैरेट्स और रेज़न जो है वो मैंने कहा जब खानी है तो तभी मैं आ, बनाऊंगी। तो ये नेक्स्ट डे दोपहर को खाना था। गोश्त देखें कितनी अच्छे से गला हुआ है। और ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पुलाव पसंद है, मटन पुलाव और काबली पुलाव जो है ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने केक बनाया है, आ, ट्रे बेक ही है और इसके ऊपर जो मैंने कंडेंस मिल्क और डार्क चॉकलेट के साथ जो चॉकलेट गनाश ही होगी ना एक तरह से, तो वो बनाई है और इसके ऊपर अच्छे से पोर करके मैं इसको रख दूँगी। अच्छा, ये गली देख के लग रहा है ना पाकिस्तान के किसी शहर में हो। आ, हम लोग कहीं जा रहे थे तो आगे से रोड बंद था, तो कैसर ने काफ़ी लंबा चक्कर लगा कर आना पड़ना था, तो कैसर को ये रास्ता पता था, तो आ, जो बैक स्ट्रीट साइड होती है वहाँ से ये लेकर गए। तो मैं काफ़ी हैरान हुई कि यहाँ पर इस तरह की गलियाँ कभी देखी नहीं है। तो इस तरह फिल्म बनाकर लग रहा है ना कि पाकिस्तान की किसी गलियों में फिर रहे हों।
मैंने केक बेक किया, अंडे तोड़े तो एक अंडे में से दो जर्दियाँ निकली। नेक्स्ट डे अभी मैं ऑमलेट बना रही हूँ तो भी देखें अंडे में से दो जर्दियाँ जो है बरामद हुई हैं। तो मैं सुबह नाश्ते के लिए ऑमलेट बना रही हूँ अपने लिए। सुबह के वक्त बच्चे स्कूल जाएं तो काफ़ी टाइम होता है, छः बजे उठ जाते हैं। ईमान फजर स्कूल चल गई और बुरहान और दुआ तो यहाँ पास ही स्कूल जाते हैं, तो उनके जाने से पहले ही हम नाश्ता कर लेते हैं। और जब हम उन्हें स्कूल छोड़ने जाते हैं तो हम फिर तैयार होके ही निकलते हैं कि वहाँ से फिर हम जिम चले जाते हैं। खैर आज तो मैं जिम नहीं गई, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। वेदर कुछ ऐसा है, सब बच्चों के गले ख़राब हो रहे हैं। कैसल लेमन आइसक्रीम ले आए, वो सब ने इतने शौक़ से खाई, इतनी मज़े की थी, फ़ौरन से ही सबके गले जो है ना वो पकड़े गए और बुखार जैसी कैफियत हुई हुई है सबकी ही। तो मैंने कहा तबीयत कुछ ठीक नहीं है तो जिम से जो है एक दो दिन छुट्टी कर लेनी चाहिए। बस यहीं तक है आज का भी व्लॉग। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।